पंजाब के लुधियाना के एक ज्वेलर का करीब छह करोड़ का सोना दिल्ली में खुर्द-बुर्द कर दिया गया। इसका मास्टरमाइंड लुधियाना का सुशील टोपी निकला, जिसे दिल्ली पुलिस ने सरहिंद के जग्गी रिसोर्ट से गिरफ्तार किया। इस कांड में खन्ना का रहने वाला international anti Khalistan terrorist front का राष्ट्रीय चेयरमैन कश्मीर गिरी और उसका बेटा राजन बावा भी शामिल है। इनकी तलाश में दिल्ली पुलिस ने खटींका चौक स्थित घर में रेड की, लेकिन दोनों घर नहीं मिले। ज्वेलर रविंद्र कुमार निवासी न्यू सुभाष नगर नजदीक एचबीएम कॉन्वेंट स्कूल लुधियाना ने बताया कि नलके वाली गली में उनकी आर एन ज्वेलर्स नामक दुकान है। बतौर ड्राइवर लुधियाना का बलराज सिंह उसके पास काम करता था। खन्ना का राजन बाबा उसका कर्मचारी था। 10 जुलाई को बलराज सिंह के साथ राजन बाबा को दिल्ली से सोना लेने भेजा गया था। 10 जुलाई की रात करीब 9 बजे एचआर एंटरप्राइजेस करोल बाग नई दिल्ली से इन दोनों ने 10 किलो सोने की 10 प्लेटें ली। प्रत्येक प्लेट का वजन एक किलो था। सोने की प्लेटें लेने के बाद फोन पर उसे कंफर्म किया गया। राजन बाबा ने फोन करके बताया कि सोने की प्लेटें ले ली हैं। इसी दौरान हरियाणा मैत्री भवन रानी बाग दिल्ली के पास पहुंचने के बाद उसे फिर फोन आया। राजन बाबा ने कहा कि आई ट्वेंटी कार उनका पीछा कर रही थी। इस गाड़ी में उन्हें घेर लिया गया। कार में से दो व्यक्ति निकले, जिनमें से एक खुद को सेंट्रल जीएसटी का इंस्पेक्टर सतबीर सिंह तथा दूसरा रवि कुमार बता रहा है। तीन लोग गाड़ी में बैठे हैं, ये लोग सोने के बिल मांग रहे हैं। इस तरह से ये पूरी घटना हुई, जिसे आज दिल्ली के राजकोट अदालत में पेश कर तीन दिनों के रिमांड हासिल किया गया है। सुशील कुमार इस कांड का मास्टरमाइंड है। शिकायतकर्ता रविंद्र के अनुसार खन्ना में कश्मीर गिरी के घर पूरी साजिश रची गई थी। सुशील कुमार टोपे के खिलाफ पंजाब और हरियाणा के थानों में 18 केस दर्ज हैं। पंजाब के लुधियाना के एक ज्वेलर का करीब 6 करोड़ का सोना दिल्ली में खुर्द-बुर्द कर दिया गया। इसका मास्टरमाइंड लुधियाना का सुशील टोपी निकला, जिसे दिल्ली पुलिस ने सरहिंद के जग्गी रिसोर्ट से गिरफ्तार किया। इस कांड में खन्ना का रहने वाला international anti Khalistan terrorist front का राष्ट्रीय चेयरमैन कश्मीर गिरी और उसका बेटा राजन बावा भी शामिल है। इनकी तलाश में दिल्ली पुलिस ने खटींका चौक स्थित घर में रेड की, लेकिन दोनों घर नहीं मिले। ज्वेलर रविंद्र कुमार निवासी न्यू सुभाष नगर नजदीक एचबीएम कॉन्वेंट स्कूल लुधियाना ने बताया कि नलके वाली गली में उनकी आर एन ज्वेलर्स नामक दुकान है। बतौर ड्राइवर लुधियाना का बलराज सिंह उसके पास काम करता था। खन्ना का राजन बाबा उसका कर्मचारी था। 10 जुलाई को बलराज सिंह के साथ राजन बाबा को दिल्ली से सोना लेने भेजा गया था। 10 जुलाई की रात करीब 9 बजे एचआर एंटरप्राइजेस करोल बाग नई दिल्ली से इन दोनों ने 10 किलो सोने की 10 प्लेटें ली। प्रत्येक प्लेट का वजन एक किलो था। सोने की प्लेटें लेने के बाद फोन पर उसे कंफर्म किया गया। राजन बाबा ने फोन करके बताया कि सोने की प्लेटें ले ली हैं। इसी दौरान हरियाणा मैत्री भवन रानी बाग दिल्ली के पास पहुंचने के बाद उसे फिर फोन आया। राजन बाबा ने कहा कि आई ट्वेंटी कार उनका पीछा कर रही थी। इस गाड़ी में उन्हें घेर लिया गया। कार में से दो व्यक्ति निकले, जिनमें से एक खुद को सेंट्रल जीएसटी का इंस्पेक्टर सतबीर सिंह तथा दूसरा रवि कुमार बता रहा है। तीन लोग गाड़ी में बैठे हैं, ये लोग सोने के बिल मांग रहे हैं। इस तरह से ये पूरी घटना हुई, जिसे आज दिल्ली के राजकोट अदालत में पेश कर तीन दिनों के रिमांड हासिल किया गया है। सुशील कुमार इस कांड का मास्टरमाइंड है। शिकायतकर्ता रविंद्र के अनुसार खन्ना में कश्मीर गिरी के घर पूरी साजिश रची गई थी। सुशील कुमार टोपी के खिलाफ पंजाब और हरियाणा के थानों में 18 केस दर्ज हैं।